नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल Pdaku पर। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे संविधान के 10 अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। प्रश्न नंबर पहला है, उससे पहले हम देखते हैं कि व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता एवं अखंडता सुनिश्चित करना भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अंतर्गत एक संकल्प है। तो अब प्रश्न नंबर पहला देखते हैं कि संविधान निर्माताओं के विचारों को जानने की कुंजी किसे कहा जाता है? उद्देशिका को, अनुच्छेदों को, मूल अधिकारों को या अनुसूचियों को। तो क्वेश्चन नंबर पहला का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, उद्देशिका को। संविधान निर्माताओं के विचारों को जानने की कुंजी को उद्देशिका को कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है सभी मामलों में अंतिम अधिकार जनता के पास है, भारत में संसदीय शासन नहीं है, भारत में वंशानुगत शासन नहीं है, भारत राज्यों का संघ है। तो भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है। अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में लगा सकते हैं। तो भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर दूसरा का ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर तीसरा देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? संसदात्मक, संसदात्मक सरकार, स्वतंत्र न्यायपालिका, अध्यक्षात्मक सरकार या संघात्मक सरकार। तो निम्नलिखित में से भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है। तो भारतीय संविधान की विशेषता संसदात्मक सरकार है, स्वतंत्र न्यायपालिका है और जो संघात्मक सरकार भी है, लेकिन अध्यात्मक सरकार नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर तीसरा का ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौथा, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है? यहाँ राज्य शब्द दिया गया है, इससे आप क्या समझते हैं? तो राज्य का मतलब सभी भारत सरकार, राज्य सरकार और सभी प्राधिकारियों से राज्य से मतलब है। तो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है? ध्वज, राजधानी, संप्रभुता या शासनाध्यक्ष। तो ध्वज, राजधानी और शासनाध्यक्ष से कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण तत्व है संप्रभुता। तो क्वेश्चन नंबर चौथा का सी आंसर सही हो जाएगा, संप्रभुता।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँचवा। क्वेश्चन नंबर पाँचवा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारतीय संविधान उद्देशिका में नहीं है? समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोक कल्याण या प्रभुता संपन्न। तो समाजवादी है संविधान के उद्देशिका में, धर्मनिरपेक्ष भी है और प्रभुता संपन्न भी है, लोक कल्याण नहीं है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, लोक कल्याण। निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के उद्देशिका में लोक कल्याण शब्द नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर छठवां देखते हैं, भारतीय संविधान का स्वरूप किस प्रकार का है? संरचना में संघात्मक, भावना में एकात्मक, या क्वेश्चन नंबर मतलब ऑप्शन नंबर बी भावना में संघात्मक या संरचना में एकात्मक, दोनों सही हैं या इनमें से कोई नहीं। तो भारतीय संविधान का जो स्वरूप है वो, वो है संरचना में संघात्मक तथा भावनाओं में एकात्मक। तो क्वेश्चन नंबर छठवां का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सातवां, भारतीय संविधान को आवश्यकता से अधिक कठोर किसने कहा है? जो भारतीय संविधान है उसको आवश्यकता से अधिक कठोर किसने कहा है? केसी हुगर ने, अरविंद ने, या सर आइवर जॉनसन ने, या जी ऑस्टिन ने? तो भारतीय संविधान को आवश्यकता से अधिक कठोर सर आइवर जॉनसन ने कहा है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। सातवें का option number C, sir Iver Johnson ने। चलिए क्वेश्चन नंबर आठवां देखते हैं, संविधान सभा में संविधान सभा में सदस्यों को चुनाव कैसे हुआ था? जो संविधान सभा का गठन हुआ था उसमें सदस्यों का जो चुनाव हुआ था वो कैसे हुआ था? तो ऑप्शन नंबर ए है सीधे जनता द्वारा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नामांकन द्वारा, या भारतीय राज्यों के शासकों द्वारा, या प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा। तो संविधान सभा में जो सदस्यों को चुनाव हुआ था वो कैसे हुआ था? तो जो भारतीय संविधान सभा में सदस्यों को चुनाव हुआ था वो हुआ था प्रांतीय विधान सभाओं के द्वारा। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, नौवां प्रश्न नंबर नौवां, भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिलाएँ महिला सदस्य थीं? भारतीय जो संविधान था उसमें महिला सदस्य भी शामिल थीं, तो भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिलाएँ सदस्य थीं? तो ऑप्शन नंबर ए है बारह, बी तेरह और ऑप्शन नंबर सी है दस या पंद्रह, ऑप्शन नंबर डी। तो भारतीय संविधान में महिला सदस्यों की संख्या पंद्रह थी। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। भारतीय संविधान सभा में कुल पंद्रह महिला सदस्य थीं। और आज का अंतिम एवं दसवां प्रश्न देखिए, अति महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव में कांग्रेस का चुनाव चिन्ह क्या था? उन्नीस सौ सैंतीस में जो चुनाव हुआ था उसमें कांग्रेस का चुनाव चिन्ह क्या था? ऑप्शन नंबर ए है हाथी, और ऑप्शन नंबर बी है हाथ का पंजा, और ऑप्शन नंबर सी है पीला बॉक्स, और ऑप्शन नंबर सी है चरखा। तो निम्नलिखित में से जो कौन सा चुनाव चिन्ह जब उन्नीस सौ सैंतीस में चुनाव हुआ था उसमें कांग्रेस का कौन सा चुनाव चिन्ह था? तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, पीला बॉक्स। पीला बॉक्स था वो चुनाव चिन्ह था कांग्रेस का उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव में। तो यह अंतिम प्रश्न था इस वीडियो का। यदि आपको हमारे सारे प्रश्न अच्छे लगे हों, आपके लिए उपयोगी हों, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं व लाइक भी कर सकते हैं इस वीडियो को। धन्यवाद। Thanks for watching.